दीपावली से पहले dhanteras का पर्व मनाया जाता है। dhanteras के दिन सोना चांदी के आभूषण और झाड़ू खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन अगर आप एक खास धातु की खरीदारी करते हैं तो माता लक्ष्मी प्रसन्न होंगी। मान्यता है कि कार्तिक त्रयोदशी तिथि पर देवताओं के वैद्य भगवान धन्वंतरी समुद्र मंथन के दौरान स्वर्ण कलश के साथ प्रकट हुए थे। वहीं इस साल dhanteras के दिन कई शुभयोग का भी निर्माण हो रहा है, इसका शुभ असर पड़ने वाला है। इस साल 10 नवंबर दिन शुक्रवार को dhanteras का त्योहार मनाया जाएगा। dhanteras के दिन माता लक्ष्मी की प्रदोष काल में पूजा आराधना की जाती है। वहीं इस साल 50 साल बाद dhanteras के दिन यम पंचक शिववास और प्रदोष व्रत का भी है संयोग पड़ रहा है। यानी उस दिन माता लक्ष्मी के साथ भगवान शिव का भी आशीर्वाद प्राप्त होने वाला है। 10 नवंबर को दिन शुक्रवार पड़ने के कारण चांदी खरीदना शुभ माना जाता है। शुक्रवार के दिन अगर आप चांदी खरीदते हैं तो माता लक्ष्मी जरूर प्रसन्न होती है। dhanteras 10 नवंबर दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा, इसलिए कुछ ना सही तो कम से कम धातु में चांदी अवश्य खरीदे। वहीं शुक्रवार के दिन खरीदी गई चीजें में वर्ष भर तेरह गुने की वृद्धि होती है। इस साल dhanteras के दिन माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान शिव की भी पूजा आराधना की जाएगी। इस दिन शिववास भी है, उसके साथ साथ प्रदोष व्रत भी इसी दिन रखा जाएगा। जिस जातक को dhanteras के दिन माता लक्ष्मी के साथ भगवान शिव का दोगुना आशीर्वाद प्राप्त होने वाला है, वहीं माता लक्ष्मी और भगवान शिव की वहीं माता लक्ष्मी की पूजा प्रदोष काल में की जाती है। इसलिए dhanteras के दिन शाम के शून्य पाँच बजकर उनतीस मिनट से लेकर रात के शून्य आठ बजकर शून्य सात मिनट तक लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त रहने वाला है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल BHAKTI VEDA को सब्सक्राइब जरूर करें।